नमस्कार दोस्तों, PET POOJA RECIPES में मैं पूजा एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। और आज इस वीडियो में हम बनाएँगे एक बहुत ही हेल्दी ठंडा ठंडा dessert fruit cream, जो कि शादी और पार्टियों की जान होती है और मिठाई की काफ़ी दुकानों में आपने छोटी-छोटी कटोरियों में, बहुत ही फैंसी सी कटोरियों में fruit cream की मिठाई को बिकते हुए देखा होगा। तो इसको घर में हम बहुत ही आसानी से कैसे बना सकते हैं, चलिए देखते हैं। तो fruit cream को घर पे बनाने के लिए जो भी मौसमी फल बाज़ार में अवेलेबल हो आप ले सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ केला लिया है, केला पका हुआ है जिसके छिलके पे इस तरह से काला दाना पड़ा हो। साथ ही एक मीठा आम ले लिया है, एक सेब लिया है हमने, आप ले सकते हैं स्ट्रॉबेरीज़, मैंने यहाँ चार पांच स्ट्रॉबेरीज़ ली हैं। इसी के साथ हमने लिए हैं हरे अंगूर, आप चाहें तो काले वाले भी ले सकते हैं, और अनार के कुछ दाने हमने छील के ले लिए हैं। तो जो भी फ्रूट इस सीज़न में आपको अवेलेबल हो आप वो ले सकते हैं। उसके बाद एक मिक्सिंग बोल हम लेंगे और उसमें हमें इन सारे फ्रूट्स को मिक्स करना है। तो सबसे पहले छिले हुए जो अनार के दाने हैं वो हमने ले लिए हैं, तकरीबन एक अनार मैंने छील के ले लिया है। उसके बाद अंगूरों को मैंने चार टुकड़ों में काट लिया है। पहले आप लंबाई में काट लें, उसके बाद अंगूर को आधा कर लें, तो इस तरह से चार पीस में आपका अंगूर कट जाएगा। तो हमने अंगूरों को भी इसी तरह से काट लिया है। तो तकरीबन अनार के ही साइज़ के अंगूर हमने काट लेने हैं। उसके बाद स्ट्रॉबेरीज़ को भी हमने बिल्कुल इस तरह से छोटा-छोटा काट लिया है, जिससे क्या होगा, fruit cream में सारे फ्रूट्स एक इक्वल बाइट में आएँगे। तो सारे फ्रूट्स को हमें एक ही आकार में छोटा चॉप कर लेना है। साथ ही एक आम जो हमने शुरुआत में लिया था उसको भी छील के उसकी गुठली हटा ली है और उसके पल्प को हमने छोटे-छोटे चंक्स में काट लिया है। इसी के साथ हम लेंगे सेब। सेब को भी बिल्कुल वैसे ही छील के बीच में से उसके बीज हटा लिए हैं और हमने उसको भी अनार के ही आकार में काट लिया है। साथ ही केले को भी इस तरह से हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। तो यहाँ सारे फ्रूट्स को हमने मिक्सिंग बोल में बिल्कुल छोटा चॉप करके ले लिया है और अब हम इसमें चीनी मिलाएँगे। तो यहाँ जो नॉर्मल घरेलू चीनी हम चाय में यूज़ करते हैं उसी को मैंने मिक्सी में बिल्कुल बारीक पीस के उसका पाउडर बना लिया है। एक कप चीनी हमने ली है इतने सारे फलों में और ये एक कप पिसी हुई चीनी हमारे कटे हुए फलों में हम ऐड कर देंगे। और उसके बाद एक चम्मच या स्पैचुला की सहायता से चीनी को हमें फ्रूट्स में अच्छे से मिक्स कर देना है। इस तरह से नीचे से फ्रूट्स को उठाते हुए हमें सारे फ्रूट्स में चीनी को अच्छे से मिलाना है, जिससे क्या होगा कि चीनी के रिएक्शन से फल अपना पानी रिलीज़ कर देंगे और मिक्सचर हमारा एकदम लिक्विफाई हो जाएगा। तो fruit cream बनाने के लिए हमें इस तरह से फलों में से जूस निकालना ज़रूरी है।
बिल्कुल इस तरह से। ये देखिए, फ्रूट्स का जूस काफ़ी रिलीज़ हो गया है। तब हम एक कटोरी काजू को इस तरह से टुकड़ों में तोड़ के काजू इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही काजू के बराबर ही किशमिश हमने ली है, तो किशमिश भी यहाँ हम इसमें ऐड कर देंगे। अब इसको भी हिला के मिक्स कर लेते हैं। तो ये जो फलों का जूस है, इसको काजू और किशमिश एब्जॉर्ब करके अच्छे से फूल के सॉफ्ट हो जाएंगे। इसीलिए फ्रूट्स में हमने पहले ही पिसी हुई चीनी मिला के इसको अच्छे से हिला के इसका फ्रूट रिलीज़ कर लिया था। तो ये देखिए, काजू और किशमिश भी हमने इसमें अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। आप देख ही सकते हैं कितना हेल्दी डेजर्ट ये हमारा बन के तैयार हो रहा है। इसमें सारे मौसमी फ्रूट हैं, साथ ही ड्राई फ्रूट्स हैं, तो इनको भी हमने अच्छे से हिला के मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे क्रीम। तो यहाँ 150 ग्राम क्रीम मैंने लिया है, ताज़ा क्रीम है ये। आप चाहें तो टेट्रा पैक वाला क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास घर में दूध के ऊपर की उतरी हुई ताज़ी मलाई है तो उसको भी थोड़ा सा दूध डाल के आप फेंट के काम में ले सकते हैं, पर वो मलाई ताज़ी होनी चाहिए, 2-3 दिन रखी हुई फ्रिज में वो मलाई यूज़ में ना लें। तो यहाँ हमने फ्रेश क्रीम डाल दिया है। इसको भी स्पैचुला से हिला के हम अच्छे से हमारे फ्रूट्स और ड्राई फ्रूट्स में मिक्स कर देते हैं। ये अभी आपको हल्का सा लिक्विड फॉर्म में लग रहा होगा, पर जब हम इसको जमाने के लिए फ्रिज में लगाएंगे तो ये सेट हो जाएगा। अब हम इसमें इलायची का पाउडर डाल देंगे, जिससे कि बहुत अच्छी खुशबू और फ्लेवर हमारे fruit cream को मिलेगा। मैंने इलायचियों को कुंडी डंडे में कूट लिया है, इसका पाउडर बना लिया है। तो इस तरह से फ्रेश इलायचियों का पाउडर भी हम इसमें ऐड कर देते हैं। और ये देखिए कितना अच्छा कलरफुल fruit cream हमारा बन के तैयार हो रहा है। जितने ज़्यादा कलर्स आप इसमें ऐड करेंगे उतने ही ज़्यादा विटामिन्स फ्रूट्स के इस डेजर्ट में होंगे। तो अब क्योंकि हम Kesar fruit cream बना रहे हैं तो एक चुटकी केसर यानी कि सेफ्रन को इस तरह से इसके बीच में हम सब जगह पे स्प्रिंकल कर देंगे और उसके बाद इस बोल का लिड लगा के कम से कम 3 से 4 घंटे के लिए और ज़्यादा से ज़्यादा ओवरनाइट इसको हम फ्रिज में चिल करने के लिए लगा देंगे। तो चलिए इसको हम फ्रिज में रख देते हैं और अगले दिन सुबह मैंने इसको फ्रिज में से निकाल लिया है। तो चलिए देखते हैं हमारा fruit cream किस तरह से जम के रेडी हुआ है। वाह, ये देखिए केसर ने अपना रंग क्रीम के ऊपर छोड़ दिया है और कितना सुंदर डेजर्ट हमारा बन के तैयार हुआ है। तो चलिए थोड़ी सी गार्निशिंग इसकी और कर लेते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने 2 फ्रेश स्ट्रॉबेरीज ली हैं और इसके ऊपर की लीव्स इस तरह से हम तोड़ के निकाल लेते हैं। उसके बाद एक तेज़ धार वाले नाइफ से आप इस तरह से बिल्कुल पास पास इसके स्लाइसेस को काट लीजिए। उसके बाद चाकू की सतह से इस तरह से हल्का से इसको दबा के टिल्ट कर दीजिए और ये लीजिए आपकी स्ट्रॉबेरीज कट के रेडी हो गई हैं। तो इसको हम किनारे पे लगाएंगे बोल के, क्योंकि बीच में केसर ने बहुत ही खूबसूरत गार्निशिंग दी है। तो साइड में इस तरह से स्ट्रॉबेरीज को हम स्लाइसेस के रूप में कट करके इसकी बाउंड्री बना देते हैं।
बिल्कुल इस तरह से। और उसके बाद एक संतरा लेंगे हम, या मौसमी या नारंगी भी आप ले सकते हैं, और उसके बाद उसके बीज और पल्प को निकाल के उसको किनारे पे इस तरह से लगा दें। आप चाहें तो इसे fruit cream के अंदर भी डाल सकते हैं। जो जब हमने फ्रूट सारे काटे थे ना, उस समय आप संतरा भी काट के डाल सकते हैं। अब यहाँ अंगूर ले लेते हैं हम और उसको इस तरह से बीज से चीर के उसके दो टुकड़े कर लेते हैं और हमारे बोल की बाउंड्री पे इस तरह से लाइन बनाते हुए अंगूर भी लगा देते हैं। गार्निशिंग बिल्कुल आपकी इमेजिनेशन पे है। तो अंगूर भी हमने सजा लिए हैं। उसके बाद थोड़े से अनार के दाने जो हमने बचा के रखे थे उसको भी इस तरह से बाउंड्री पे हम लगा देते हैं। तो इस Kesar fruit cream में बीच में हमने गार्निशिंग दी है केसर की और किनारे में फल लगा दिए हैं। और ये लीजिए हमारा ठंडा ठंडा fruit cream का बोल जो है वो बिल्कुल रेडी हो गया है। तो चलिए इसको अब हम सर्व करते हैं हमारे डिज़र्ट बोल में। तो इस तरह से साइड में से काटते हुए हमारे fruit cream को हम सर्व करेंगे। ये देखिए उस समय जब हमने इसे मिक्स किया था तो ये काफ़ी लिक्विड फॉर्म में था। आप देखिए जम के काफ़ी गाढ़ा हो गया है ये, एकदम क्रीमी और कलरफुल fruit cream हमारा बन के रेडी हुआ है। और जब भी आप डिज़र्ट बोल में से fruit cream को सर्व करें तो ऊपर से थोड़ा सा केसर काट के इस तरह से गार्निशिंग के रूप में सजा दें, बहुत ही सुंदर लगेगा देखने में। तो आप भी ज़रूर ट्राई करें fruit cream की ये क्विक और इजी रेसिपी। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, PET POOJA RECIPES को सब्सक्राइब करें और अच्छा खाना इसी तरह बनाते रहें।